ओम्चान्तिन स्वयम भर्वान ने आकर हमें पवित्रता का महामंत्र दिया है हमारे ओरिजिनल प्योर संस्कारों को उसने इमर्ज कर दिया है आते ही प्योरिटी का वर्दान लिया बच्चे तुम तो देव कुल की पवित्रात्म हो तुमारा तो मोल स्वरूप ही प्योरिटी है अब उसे जगाओ तुमने विकारों की चाद्रे डाल कर अपनी प्योरिटी को छुपा दिया है अब उसे बहार निकालो तुम तो पवित्रता के सुरिय हो तुम्हारी पवितरता के प्रकास से तो जग का अंधकार दूर हो जाएगा और बहुत सुन्दर बात कही जो आत्माई संपूर्ण पवित्र बनते हैं प्रकर्ती उनके हर संकल्प को पूर्ण करने में तक पर हो जाती है कितनी बड़ी चीज है प्रकर्ती से हमें सर्वस्व मिलेगा जब हम संपूर्ण पवित्र बन जाएंगे हम सब जानते हैं ध्यान से देख लीजिए सत्यूग में जब हम संपूर्ण पवित्र हैं प्रकर्ती हमें सर्वस्व रदान कर रही है कितना सुन्दर रहस्य है और जब आत्माएं पवित्र हो जाती हैं, तो प्रकर्ती उन्हें कुछ भी नहीं देती, प्रकर्ती से उन्हें खेंचना पड़ता है, किसे आज प्रकर्ती से अन, फल, जल, सब खेंचा जा रहा है न, दोहन हो रहा है, प्रकर्ती को खाली गिया जा रहा है, तो आईए हम पुने संपूर्ण पवित्रता की रहा पर चलें ये प्योरिटी ही हमारी रोयल्टी है इसी से हमारे चेहरों पर राजाई संस्कार आते हैं दिविनीटी आती है, दिव्यत आती है और प्योरिटी का प्रकास सब को महसूस होता है आगे चलकर वो समय भी आएगा कि संपूर्ण पवित्र आत्माएं मस्तक के मद्ध में चमका करेंगी जैसे हीरा चमकता हो और अनेक लोगों को उनके धर्शन हुआ करेंगे ये पवित्रता ही हमारी सेवाओं का भी आधार है किसी भी निमित आत्मा की प्योरिटी जितनी ज़्यादा होगी देव कुल की आत्माएं खिंच खिंच कर उनके पास आएंगी और प्योरिटी को हमें केवल प्रमचरिय तक्सीम इतना ही समय लेना चाहिए बाबा के बहुत सारे बच्चे ब्रम्चदिये में बहुत स्ट्रॉंग हैं उन्हें कोई टच भी नहीं कर सकता उनसे कोई पवित्र बात भी नहीं कर सकता ये भी अपनी में बहुत सुन्दर बात है गर्व है इस महान यग्ज के निर्माता को के उसने इतनी पवित्र आत्माओं का निर्मान किया है लेकिन प्योरिटी की चमक, प्योरिटी की दिव्यता, प्योरिटी का बल तब आता है जब हम व्यर्थ संकल्पों से भी मुक्त हो जाएं फिर साधारन संकल्पों से भी मुक्त हो जाएं और स्वमान के इसमर्ती स्वरूप के स्रेष्ट संकल्पों में रहने लगें तो आईए कुछ महानात्माएं संपूर्ण पवित्र बनें एक हजार आठ तो बनें तो इससे संसार में बाबा की जगेकार हो जाएगी हमारे चमकते हुए दमकते हुए चेहरे बेलकुल अलोकिक दिखाई देंगे संसार उनकी और पूर्ण तया अकरसित हो जाएगा तो आज सारा दिन हम यह अभ्यास करेंगे मैं बहुत रोयल राजाई कुल की रोयल आत्मा संपूर्ण पवित्रता का फरिष्टा हूँ इस संपूर्ण प्रकर्टी का मालिक भी हूँ और हम अपने को संपूर्ण पवित्र बनाने के साथ साथ इस प्रकर्टी को भी पवित्र वाइब्रेशन देती चलेंगे बाबा परमधाम में पवित्रता के सागर उनके स्वरूप को निहारें उनसे चार और पवित्रता की सखेब रस्मियां फैल रही हैं वो नीचे मुझ पर आ रही हैं और मुझ से चार और फैल कर प्रकर्टी को पावन कर रही हैं यह बहुत संदर अभ्यास जो प्रकर्टी को पवित्रता की सक्ती देंगे हमें आज करना है यह बहुत बड़ा पुन्य होगा प्रकर्टी के हम ऐसा मन्द हैं चोंकि मावन कर उसने सदा हमारी भलना की है और जिसे भी हम देखें जो भी हमारे सामने आए उसे भी पवित्र वाइब्रेशन्स दें ऐसा स्रेश संकल्प अपने मन में सारा दिन रखेंगे तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम च्छान्ती